धन व समृद्धि के ग्रह शुक्र सुख की राशि कर्क में 7 August 2022 को जा रहे हैं। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि इस राशि परिवर्तन का आप पर यानी सभी 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा और हमें क्या अच्छे उपाय करने चाहिए। तो कृपया video अंत तक ज़रूर देखिए। ओम नमः शिवाय। मैं अंशुमान आपका स्वागत करता हूं। सुख, सुविधा व समृद्धि के ग्रह शुक्र करुणा, सेवा व प्रेम की राशि कर्क में जा रहे हैं। शुक्र व चंद्र दोनों शुभ ग्रह हैं व मित्र ग्रह हैं। तो शुक्र के अपने मित्र राशि में जाने का आप पर यानी सभी 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस video में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। इस टॉपिक को video में मैंने कुछ हिस्सों में बांट दिया है। सबसे पहले यह देखेंगे कि यह राशि परिवर्तन कब से कब तक होगा, फिर देखेंगे कि शुक्र इस राशि में क्या परिणाम देते हैं, फिर सभी राशि को लोगों के लिए क्या उपाय करना चाहिए उस पर मैं विस्तार से चर्चा करूंगा और अंत में सभी 12 राशियों का राशिफल जानेंगे। तो अगर आप अपना उपाय नहीं जानना चाहते हैं, सिर्फ राशिफल सुनना चाहते हैं और यह भी नहीं जानना चाहते हैं कि शुक्र इस राशि में क्या विस्तृत रूप से परिणाम देते हैं, तो अभी आप video को कुछ मिनट आगे बढ़ा दीजिए और सिर्फ अपना राशिफल सुन लीजिए। लेकिन अगर आप पूरा जानना चाहते हैं कि शुक्र वस्तुतः इस राशि में क्या परिणाम देंगे और उपाय क्या करने चाहिए, तो अभी video देखना आप जारी रख सकते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि यह राशि परिवर्तन कब हो रहा है। देखिए, 7 August 2022 को शुक्र कर्क राशि में चले जाएंगे, जहां वह 31 August 2022 तक रहेंगे। इसका प्रभाव उन लोगों पर अधिक पड़ेगा जिनकी शुक्र व चंद्र की महादशा या अंतर्दशा चल रही है। इस राशि में 3 नक्षत्र आते हैं, पुनर्वसु, पुष्य और आश्लेषा। तो जिन लोगों की भी कुंडली में जन्म के समय में लग्न का या चंद्रमा का नक्षत्र इन 3 नक्षत्रों में से कोई भी एक है, उन पर भी इसका विशेष प्रभाव पड़ेगा। साथ ही जिन लोगों की किसी भी ऐसे ग्रह की महादशा या अंतर्दशा चल रही है जो इन तीनों में से किसी एक नक्षत्र में बैठे हुए हैं, उन पर भी इसका विशेष प्रभाव पड़ेगा। तो आप अपनी जन्म कुंडली का भी विचार ज़रूर रखिए गोचर के परिणामों को विस्तृत रूप से समझने और अप्लाई करने के लिए। अब देखिए किन लोगों के लिए अच्छा परिणाम होगा, या यूं कहें कि इस राशि में शुक्र आखिर अच्छा परिणाम क्या देते हैं। देखिए, शुक्र जल तत्व के ग्रह हैं और कर्क राशि जल तत्व की राशि है, इसलिए यह शुक्र की स्व स्वभाव वाली राशि है। मित्र ग्रह भी है ना चंद्रमा, इसलिए चंद्रमा की राशि में शुक्र हमेशा अच्छा परिणाम देते हैं। कर्क राशि समृद्धि को दिखाती है क्योंकि यह सुख भाव की राशि आती है।
काल पुरुष कुंडली में चौथा भाव सुख भाव को दिखाता है, जहां कर्क राशि आती है। वहां से हम माँ का विचार करते हैं तो असली सुख तो माँ के आंचल में ही मिलता है, इसीलिए चौथे भाव को सुख भाव कहा गया। शुक्र चौथे भाव में दिग्बली माने जाते हैं। महर्षि पराशर ने कुछ बलों की चर्चा की हर ग्रह के लिए। अयन बल, काल बल, स्थान बल, पक्ष बल, दिग्बल, यह बल होते हैं। तो दिग्बल यानी डायरेक्शनल स्ट्रेंथ, यानी कौन सा ग्रह किस घर में बैठने पर दिग्बली होता है, डायरेक्शन के लिए स्ट्रांग होता है। तो शुक्र को चौथे भाव में दिग्बल दिया गया। इस लॉजिक के हिसाब से शुक्र चौथी राशि में भी दिग्बली माने जाते हैं। तो देखिए, शुक्र का डायरेक्शन साउथ ईस्ट माना जाता है, यानी दक्षिण पूर्व। तो कर्क जो राशि जल तत्व की राशि है, इस राशि में जब जाएंगे तो जो लोग भी जलीय क्षेत्रों के पास रहते हैं, जैसे समुद्री एरियाज के अराउंड रहते हैं, कोस्टल एरियाज में रहते हैं, उन पर भी बहुत अधिक प्रभाव पड़ेगा। साथ में विश्व में जो लोग भी साउथ ईस्ट डायरेक्शंस में रहते हैं या किसी कंट्री में भी जो साउथ ईस्ट पार्ट में रहते हैं उस कंट्री के, उन लोगों पर भी इसका विशेष प्रभाव पड़ेगा। यहाँ तीन नक्षत्र आते हैं, जैसे मैंने बताया था, पुनर्वसु, तो पुनर्वसु के देवता बृहस्पति हैं। पुनर्वसु प्रकाश का नक्षत्र माना जाता है। अष्टवसुओं की चर्चा की गई शास्त्रों में, जिनके ऊपर सृष्टि के संतुलन का भार है। अष्टवसु किसी भी मृत व्यक्ति में भी जान डाल सकते हैं, इसीलिए इस नक्षत्र का सिंबल पुनर्वसु का लेट there be light यानी प्रकाश है। यहाँ यह नक्षत्र बहुत शुभ माना जाता है। अभी देखिए, इसके स्वामी जो बृहस्पति हैं वह मीन राशि में है, तो शुक्र जब इस कर्क राशि में आएंगे तो बृहस्पति की पांचवी दृष्टि उन पर आ जाएगी। तो एक तो शुक्र की राशि कर्क है जो बृहस्पति की उच्च राशि है, तो बृहस्पति अपनी उच्च राशि को देखेंगे, साथ में बृहस्पति शुक्र को भी देखेंगे। तो ज्योतिष के पुराने शास्त्र ऐसा कहते हैं कि aspect of Jupiter on Venus promotes love, happiness, abundance, learning and purity. यानी शुक्र को जब भी बृहस्पति देखते हैं तो व्यक्ति में ज्ञान, सत्य और शालीनता और समृद्धि आती है। इसलिए भी यह नक्षत्र परिवर्तन बहुत अच्छा होने वाला है। यानी शुक्र की इस राशि में जाने पर शुक्र इस नक्षत्र के स्वामी से जुड़ जाएंगे। साथ में यहाँ दूसरा नक्षत्र जो होता है वह पुष्य नक्षत्र होता है। तो पुष्य के स्वामी शनि होते हैं। 27 नक्षत्रों में पुष्य को नक्षत्र राज कहा गया, यानी सभी नक्षत्रों में सबसे श्रेष्ठ नक्षत्र माने जाते हैं। तो शनि भी अभी मकर राशि में है। मकर राशि से अपनी सातवीं दृष्टि से शनि शुक्र को देखेंगे तो दूसरे जो नक्षत्र हैं इस राशि के, उससे भी शुक्र का संबंध जुड़ गया।
यानी यहाँ शुक्र को शनि का भी प्रभाव प्राप्त होगा। अब 25 अगस्त को गुरु पुष्य मुहूर्त है, यानी बृहस्पतिवार को गुरु उस दिन पुष्य नक्षत्र में ही रहेंगे। साल में कुछ बार पुष्य नक्षत्र आता है। यह नक्षत्र हर तरह के शुभ कामों को शुरू करने के लिए बड़ा अच्छा माना जाता है। शुक्र जमीन, मकान, नए काम के कारक माने जाते हैं। तो जब इस राशि में रहेंगे आप 25 अगस्त के दिन कोई भी नया शुभ काम शुरू कर सकते हैं। घर, जमीन, मकान लेना यह आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। तीसरा नक्षत्र जो है वह आश्लेषा नक्षत्र है, उसके स्वामी बुध हैं। 1 अगस्त से 21 अगस्त तक बुध सिंह राशि में है। 21 अगस्त के बाद वह अपनी ही राशि कन्या में जाएंगे, तो बुध भी मजबूत हैं। तो आपने देखा कि शुक्र जब इस राशि में आ रहे हैं तो इस राशि के तीनों नक्षत्र के स्वामी अपनी अपनी राशियों में बैठे हैं। यह बड़ा ही अद्भुत संयोग है। यह इतना विस्तार से मैंने क्यों बताया, क्योंकि शुक्र तो लगभग 25 से 28 दिनों में अपनी राशि परिवर्तित कर देते हैं। साल में एक बार इस राशि में आते ही हैं। पिछले साल भी आए थे, अगले साल भी आएंगे। इस साल क्या खास होने वाला है? हर साल वो जो तीन नक्षत्र हैं उनके स्वामी मजबूत नहीं होंगे, उनकी मजबूती का जो बल है वह शुक्र को प्राप्त हो जाएगा। यह बहुत महत्वपूर्ण बात है। अगली महत्वपूर्ण और अच्छी बात, यहाँ शुक्र शादी को प्रमोट करते हैं, यानी कर्क राशि में आते हैं तो शुक्र बहुत सारे लोगों को विवाह के बंधन में बांधेंगे। शुक्र विवाह के कारक हैं और कर्क चूंकि चौथे घर की राशि है, परिवार के सुख की राशि है, तो परिवार का सुख मिलेगा। तो बहुत सारे लोग जिनकी अपनी कुंडली में किसी ऐसे ग्रह की दशा चल रही हो जो मैरिज को प्रमोट करता है, उन लोगों के लिए मैरिज होगी और संतान के भी बड़े सारे योग बहुत सारे लोगों को होंगे और अच्छे योग होंगे, क्योंकि शुक्र ब्रह्म तत्व है, हमारे शरीर का वह तत्व है जिससे सृष्टि हम करते हैं, यानी संतान की उत्पत्ति करते हैं। तो इसलिए जनन से संबंध है शुक्र का, कर्क राशि का परिवार से संबंध है। तो शादी के बाद ही संतान की सृष्टि होती, इसीलिए शुक्र कर्क राशि में आता है तो संतान को प्रमोट करता है। देखिए, वीनस इमोशन है और मून इमेजिनेशन है, यानी शुक्र भावना है और चंद्रमा मन है। मन वहीं जाता है जहां भावना ले जाती है, या यूं भी कह सकते हैं कि भावना और मन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। भावना जहां होगी मन वहां होगा, मन जहां होगा वहां भावना ले जाएगी। तो माइंड और फीलिंग्स दोनों एक दूसरे के साथ हाथ में हाथ डालकर चलते हैं और डिसाइड करते हैं कि हमारे मन में किस बात का प्रभाव रहेगा। शुक्र के दो नाम हैं, वीर्य और रज। इसी से वीर्य से वीर शब्द बना और रज से राजसिक शब्द बना, यानी राजसिक का मतलब होता है सांसारिक। तो हमारे शरीर के अंदर जो शुक्र धातु है, जब वह नीचे की तरफ आती है तो व्यक्ति राजसिक होता है, सांसारिक होता है, वह सृष्टि करता है संतान की। शुक्र को ब्रह्मा का तत्व माना गया, शुक्र के देवता ब्रह्मा जी माने जाते हैं। ब्रह्मा जैसे सृष्टि करते हैं, सृष्टि की रचना करते हैं, वैसे ही शुक्र के माध्यम से हम में जो ब्रह्म तत्व है वह संतान की सृष्टि करता है। वही शुक्र को वीर्य भी कहा जाता है। वीर्य मतलब वीर। शुक्र जब ऊपर की तरफ चलता है, यानी हमारे शरीर में ऊपर की तरफ, तो इसे हम रेतस कहते हैं। इसे ऊर्ध्वरेता योगी बनाता है। इसको कहा गया ऊर्ध्वरेता योगी। शुक्र जब ऊपर की तरफ जाता है रेतस तत्व, तो हमें ज्ञान की सृष्टि होती है, ब्रह्म ज्ञान मिलता है। इसलिए जब ऊपर की तरफ जाता है तो जो ब्रह्मा का ज्ञान का अंग है वह हमें प्राप्त होता है। नीचे की तरफ जाता है तो ब्रह्मा की सृष्टि का पार्ट हमें मिलता है, ऊपर की तरफ जाता है तो ब्रह्मा का ज्ञान का पार्ट हमें मिलता है। देखिए, शुक्र और चंद्रमा दोनों का हमारे आँखों पर अधिकार माना गया। हमारी आँखों से ही तो संसार हमारे मन में प्रवेश करता है। वहीं शुक्र का जो सिंबल है वह कमल है, यानी इसका फूल कमल का फूल है। लक्ष्मी जी इसकी देवी है ना, कमल के फूल पर बैठी रहती हैं। तो आध्यात्मिक रूप से अगर देखा जाए तो हमारी कुंडलिनी के जो शरीर में चक्र होते हैं उनका सिंबल कमल से जोड़ के देखा गया। इसलिए हम कहते हैं कमल का प्रकाश, यानी कमल षट चक्र भेदन जो होता है, जो तंत्र की कुंडलिनी तंत्र की प्रक्रिया है, उसमें कमल के फूल खिलते जाते हैं, हमारी कुंडलिनी का विकास होता जाता है। ब्रह्मा जी जो इसके देवता हैं वह भी तो कमल पर बैठे हुए हैं। ब्रह्मा का जो पोस्चर है वह लोटस पोस्चर है। इसीलिए यहाँ शुक्र जो होता है वह ब्रह्म तत्व को दिखाता है, ईश्वर को भी दिखाता है। जो इसकी देवी हैं शुक्र की लक्ष्मी जी, उनका क्या नाम है? कमला। भगवान विष्णु का नाम क्या है? कमल नयन है। तो कर्क राशि में शुक्र भोग और योग दोनों दे सकते हैं। जिस दिन गोचर में चंद्रमा बली होंगे उस दिन शुक्र के शुभ प्रभाव में वृद्धि हो जाएगी। आप अपनी जन्म कुंडली में देखिए शुक्र व चंद्रमा की स्थिति कैसी है। अगर दोनों बली हैं तो अभी जितने शुभ प्रभाव परिणाम मैंने बोले हैं वह आपको पूर्ण रूप से प्राप्त होने लगेंगे। क्या यहाँ कोई समस्या नहीं आएगी? आएगी, क्योंकि इस शुक्र पर शनि की पूर्ण सातवीं दृष्टि आ रही है। देखिए, शनि जिस भी ग्रह को देखते हैं, चाहे वह मित्र ही क्यों ना हो, उससे कुछ समस्या तो ज़रूर देते हैं। अब यहाँ शनि अभी मकर राशि में बैठे हैं और अपनी सातवीं दृष्टि से कर्क राशि में बैठे शुक्र को देख रहे हैं। तो ज्योतिष के पुराने शास्त्र क्या कहते हैं? Aspect of Saturn on Venus reduces the longevity of spouse, promotes unsatisfaction, lascivious and lustful nature and gives urinary and skin problems. यानी शुक्र पर जब शनि की दृष्टि आती है तो जीवन साथी के लिए अच्छा नहीं होता है, चरित्र का भी पतन करा देते हैं बहुत बार ऐसे शनि। स्किन की और किडनी की समस्याएं देती हैं और मन में अशांति आती है अपनी ही बुरी आदतों के कारण। आपको इन बातों से बचना पड़ेगा, यह तो आप ही को संभलना पड़ेगा। अब यहाँ शनि कर्क राशि को भी तो देखेंगे। कर्क राशि हमारे चौथे भाव में आती है, जहाँ से हम चेस्ट का विचार करते हैं, यानी सीने का। तो जिन लोगों को भी सीने की कुछ समस्या है उन्हें सावधान रहना चाहिए। चेस्ट की और ख़ास तौर पर ड्राई कफ की प्रॉब्लम्स लोगों को बढ़ सकती है। यह समस्या ज़्यादा कब होगी? देखिए, शुक्र इस शनि के पुष्य नक्षत्र में 9 अगस्त से लेकर 20 अगस्त तक रहेंगे, तो यहाँ इन दिनों में आपको विशेष तौर पर सतर्क रहना चाहिए। उपाय क्या करने चाहिए, इसके बाद मैं आपको सभी 12 राशियों का राशिफल बताऊंगा। उपाय के लिए ध्यान दीजिए, शुक्र और चंद्रमा दोनों की देवी लक्ष्मी हैं। लक्ष्मी का फूल जो होता है, यानी इस राशि का सिंबल भी कहीं ना कहीं कमल होता है। तो कमल गट्टे की माला से महालक्ष्मी स्तोत्र का आपको पाठ करना चाहिए। जब शुक्र कर्क राशि में है तो यह सबसे अच्छा उपाय माना जाता है। महालक्ष्मी अष्टक स्तोत्र क्या है? 8 श्लोकों का यह स्तोत्र है। अभी मैं स्तोत्र का पाठ कर दूंगा, स्क्रीन पर भी आपको वह सारे श्लोक लिखे हुए मिल जाएंगे, तो आप सुन भी लीजिए और साथ में आप इसको चाहें तो रिकॉर्ड भी कर सकते हैं या स्क्रीन से देखकर नोट डाउन भी कर सकते हैं। नमस्ते अस्तु महामाये श्रीपीठे सुरपूजिते शंख चक्र गदा हस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते। नमस्ते गरुडारूढ़े कोलासुर भयंकरी सर्वपाप हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। सर्वज्ञे सर्ववरदे सर्वदुष्ट भयंकरी सर्वदुख हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी भुक्ति मुक्ति प्रदायिनी मंत्रमूर्ते सदा देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। आद्यंतरहिते देवी आद्यशक्ति महेश्वरी योगजे योग संभूते महालक्ष्मी नमोस्तुते। स्थूल सूक्ष्म महारौद्रे महाशक्ति महोदरे महापाप हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। पद्मासन स्थिते देवी परब्रह्म स्वरूपिणी परमेशी जगन्मातः महालक्ष्मी नमोस्तुते। श्वेतांबरधरे देवी नानालंकार भूषिते जगत स्थिते जगन्मातः महालक्ष्मी नमोस्तुते। तो यह महालक्ष्मी अष्टक स्तोत्र है। जब तक शुक्र इस कर्क राशि में है आपको इसका प्रतिदिन पाठ करना चाहिए। अब सभी 12 राशियों का राशिफल बताऊंगा। इसके पहले एक विनम्र निवेदन है आपसे, अगर अभी तक आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो कृपया इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्रिप्शन बटन के साथ लगी घंटी को दबा दीजिए ताकि आगे भविष्य में जब मैं ऐसे वीडियोस बनाऊं तो आपको उनकी सूचना तुरंत मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं मेष राशि के राशिफल से। मेष राशि के लिए शुक्र का गोचर बहुत शुभ हो रहा है। देखिए, शुक्र आपके चौथे भाव से गोचर करेंगे। चौथा भाव तो सुख भाव है। शुक्र को जैसे मैंने कहा था यहाँ पर दिग्बल की प्राप्ति होती है, डायरेक्शनल स्ट्रेंथ मिलता है। शुक्र आप लोगों की कुंडली में दूसरे और सातवें घर के मालिक हैं, धन भाव और व्यापार के स्वामी बनते हैं, साथ में आपके जीवन साथी के भी स्वामी बनते हैं। उनका आपके चौथे सुख भाव से गोचर करना आपके सुख में वृद्धि करेगा। चौथा भाव जमीन, मकान, गाड़ी, वाहन सबका होता है, माँ का भी होता है, परिवार का होता है, तो इन सब में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। परिवार में कुछ अच्छे शुभ कार्य हो सकते हैं। यहाँ शुक्र बहुत सारे लोगों के लिए विवाह के बड़े अच्छे अवसर प्रस्तुत कर रहा है, क्योंकि सातवें भाव का स्वामी है और दूसरे भाव का साथ में कर्क राशि में जो चंद्रमा की राशि है उसमें बैठा हुआ है। तो बहुत सारे मेष राशि के लोगों के लिए विवाह के अच्छे अवसर बनते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर बृहस्पति की भी दृष्टि आ रही है शुक्र पर। बृहस्पति आपके भाग्य के स्वामी हैं, तो भाग्य के स्वामी अगर शुक्र को देखेंगे या किसी भी ग्रह को देखेंगे, वह भी बृहस्पति जैसा शुभ ग्रह, तो शुभता में वृद्धि करेंगे। भाग्य से आपको बहुत सारी चीज़ों का फायदा मिलेगा। शुक्र आपके इन्वेस्टमेंट के भी मालिक बनते हैं, यानी धन के स्वामी बनते हैं, तो आप कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट इन महीनों में ज़रूर करेंगे। धन की वैसे भी वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। शुक्र यहाँ से अपनी सातवीं दृष्टि से आपके कर्म भाव को देख रहे हैं, तो कर्म भाव पर जब उनकी दृष्टि पड़ेगी तो कर्म में भी आपको अच्छा उछाल देखने को मिलेगा। वैसे भी शनि जो कर्म के स्वामी हैं, आप लोगों के कर्म स्थान यानी दसवें स्थान में ही गोचर कर रहे हैं, तो यहाँ शुक्र का प्रभाव बहुत ही अच्छा पड़ने वाला है। हाँ, एक बात ज़रूर है, क्योंकि शनि की दृष्टि आपके शुक्र पे भी पड़ेगी जो जीवन साथी के कारक हैं, और उनकी दसवीं दृष्टि आपके सातवें विवाह के स्थान पे भी पड़ेगी। तो जो लोग शादीशुदा हैं उन्हें थोड़ा अपने दाम्पत्य जीवन को लेकर सतर्क रहना चाहिए, खासतौर पर अपने जीवन साथी की सेहत को लेकर सावधानी रखने की आवश्यकता तो ज़रूर रहेगी। इन सब बातों के अलावा अगर देखा जाए तो शुक्र तो बहुत ही शुभ और सुंदर परिणाम दे रहे हैं। धन बहुत सारा कमाने को मिलेगा, धन में वृद्धि मेष राशि वाले लोगों के होती दिख रही है। परिवार में कोई मंगल कार्य होगा और घूमने फिरने के बहुत सारे मार्ग आपको खुलेंगे। तो अच्छा समय है, एंजॉयमेंट का टाइम है, फेस्टिविटीज़ का टाइम है, शादी का टाइम है। जिनकी शादी हो चुकी है उनके प्रेम में वृद्धि का समय है। और शुभ बनाना चाहते हैं तो जो वीडियो के शुरू में मैंने मंत्र दिया है उसे आप चाहेंगे करेंगे तो और शुभता में आपकी वृद्धि होगी। वृष राशि के लोगों के लिए शुक्र का गोचर बहुत सुंदर होने वाला है। देखिए, शुक्र वैसे तो तीसरे भाव से गोचर करेंगे, जो उन्हें बहुत सहज रूप से तो पसंद नहीं है, लेकिन वहां से वह सातवीं दृष्टि से आपके भाग्य के ऊपर दृष्टि डालेंगे। तो राशि के स्वामी जब भाग्य को देखेंगे तो भाग्य में वृद्धि करेंगे। साथ ही भाग्य के स्वामी शनि भी वहीं बैठे हुए हैं, तो भाग्य के स्वामी के ऊपर राशि के स्वामी की दृष्टि, और दोनों एक दूसरे के मित्र हैं, तो दोनों एक दूसरे को प्रमोट करेंगे। आपके अपने एफर्ट से आपके भाग्य में काफ़ी वृद्धि होगी, यानी आपके काम धंधे में प्रमोशन के चांसेस बहुत हाई हैं। यहीं अगर देखा जाए तो आपके इनकम के स्वामी बृहस्पति बनते हैं ग्यारहवें भाव के। बृहस्पति पूर्ण पांचवी दृष्टि से शुक्र को देख रहे हैं। तो बृहस्पति की दृष्टि से भी शुक्र को और बल की प्राप्ति होगी, धन कमाने के रास्ते और अधिक खुलते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो शुक्र, शनि और बृहस्पति के ये जो ट्रायंगल है, जो त्रिकोण है, आपके लिए शुभ ही बनता हुआ दिख रहा है। वैसे भी शनि आपके योग कारक ग्रह हैं, तो योग कारक ग्रह की दृष्टि अगर राशि के स्वामी जो उनके मित्र भी हैं उन पर पड़ेगी तो अच्छा ही रहेगा। लेकिन फिर भी शनि की दृष्टि जिस ग्रह पे भी पड़ती है उसमें कुछ समस्याएं तो ज़रूर आती हैं। तो क्या शनि समस्या दे सकते हैं या चैलेंज दे सकते हैं? प्रॉब्लम नहीं, ट्रबल नहीं, चैलेंज कहेंगे, जिसको आपको ओवरकम करना होगा। वह यह है कि काम के सिलसिले में आपको घर से दूर रहना पड़ेगा, ट्रैवल आपके बढ़ जाएंगे, कुछ लोगों का ट्रांसफ़र भी हो सकता है, नई जगहों पर जाना पड़ सकता है। कई बार मन के विपरीत भी ऐसा काम हो सकता है। यहाँ यह समस्या तो हो सकती है या चैलेंज जिसको हम कह सकते हैं, लेकिन बाकी सब मामलों में आपके लिए अच्छा है। हाँ, एक बात अवश्य है, क्योंकि शुक्र आपकी राशि के स्वामी हैं और शनि रोग के कारक माने जाते हैं। शनि जब भी शुक्र को देखेंगे तो यूरिनरी और स्किन इन्फेक्शन से हमेशा बचना चाहिए। तो जिनको भी किडनी की, लीवर की प्रॉब्लम्स चल रही हैं, कमर के दर्द है और स्किन की समस्या है, आंखों की समस्या है, उन्हें सतर्क व सावधान रहना चाहिए। क्या उपाय करें जिससे सेहत की समस्या नहीं आए, इसके लिए मैंने वीडियो के शुरू में ही मंत्र दिया है, उस मंत्र को आप कर सकते हैं। पूर्ण रूप से कहा जाए तो वृष राशि वाले लोगों के लिए तो यह गोचर धन कमाने के बहुत सारे रास्ते खोल रहा है। मिथुन राशि के लिए शुक्र का गोचर बहुत अच्छा हो रहा है। देखिए, शुक्र आपके दूसरे भाव से गोचर करेंगे। शुक्र दूसरे भाव के सहज स्वामी माने जाते हैं। कालपुरुष कुंडली में दूसरे भाव में शुक्र की ही वृष राशि आती है, तो हम इसको शुक्र की घर वापसी कह सकते हैं, home coming of Venus, home run बोल सकते हैं। तो यहाँ मिथुन राशि वाले लोगों के लिए शुक्र धन की वृद्धि करेगा, क्योंकि शुक्र धन का कारक है, दूसरा भाव धन का भाव माना जाता है और दूसरे भाव पर बृहस्पति की, जो आपके करियर के घर के स्वामी हैं, दसवें भाव के कर्म स्थान के स्वामी, उनकी उच्च दृष्टि आ रही है। यानी बृहस्पति अपनी उच्च कर्क राशि को देख रहे हैं जो दूसरे भाव में बैठी है और उसमें शुक्र बैठे हैं। तो बृहस्पति की दृष्टि बहुत ही अच्छे परिणाम देगी। दूसरा, दसवां दोनों भाव कर्म के भाव माने जाते हैं छठे के साथ। तो अभी बृहस्पति का गोचर आप लोगों के लिए बहुत शुभ है, क्योंकि यहाँ से बृहस्पति स्वयं दसवें में बैठे हैं, पांचवी दृष्टि से आपके दूसरे करियर के भाव को देख रहे हैं और नवीं दृष्टि से आपके छठे भी करियर के भाव को देख रहे हैं। तो तीन अर्थ त्रिकोण जो होते हैं, दो छः दस, उनमें दो भावों में बड़े शुभ ग्रह बड़ी मजबूती के साथ बैठे हैं, बृहस्पति और शुक्र, और यहीं पे बुध भी आ जाएंगे 21 अगस्त को आपके छठे भाव में, अपनी राशि में। तो देखिए तीनों भावों में तीन शुभ ग्रह बैठे हैं, धन की बहुत वृद्धि होने वाली है आपके अपने कर्मों की वजह से। मेहनत जितनी अधिक करेंगे उतना ही अच्छा परिणाम मिलेगा, क्योंकि शनि की दृष्टि आ रही है शुक्र पर। शनि आठवें भाव में बैठे हैं, तो शनि जिस भी राशि और जिस भी ग्रह पर दृष्टि डालता है उसको संघर्ष बढ़ाता है, उसको मेहनत करने पर मजबूर करता है। मेहनत करेंगे तो बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। तो शनि वैसे तो शुक्र के मित्र हैं, लेकिन शुक्र पर जब देखते हैं तो सेहत की समस्या देते हैं। आपके आठवें भाव से शनि का गोचर हो रहा है। आठवां भाव चोट चपेट को दिखाता है, पैरों को और किडनी की समस्याओं को दे सकता है। स्किन की प्रॉब्लम तो शुक्र पर शनि की दृष्टि आने से होती ही है। तो यहाँ आपको इन बातों की सावधानी रखनी पड़ेगी। रैश इन्वेस्टमेंट से बचिएगा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट अगर करना चाहते हैं तो इस समय अगर आपने कर दिया तो कई गुना रिटर्न होकर फ्यूचर में मिलेगा आपको। तो मिथुन राशि वाले लोगों के लिए इन्वेस्टमेंट लॉन्ग होराइजन पे जो इस समय इनिशिएट किए जाएंगे, they will produce best results. तो कोई लंबा काम करना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म प्लानिंग के साथ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, किसी काम की रूपरेखा तैयार करना चाहते हैं, उन सब के लिए बड़ा अच्छा समय है। इस समय शुक्र आपको बहुत अच्छा परिणाम दे रहे हैं, आप लोगों के लिए अच्छा समय कहा जा सकता है। इसको और अगर शुभता में वृद्धि करनी है तो वीडियो के शुरू में जो मैंने मंत्र दिया है आप उसे चाहें तो कर सकते हैं और धन की वृद्धि होगी आप लोगों की। कर्क राशि के लिए शुक्र का गोचर बेहतरीन होने वाला है। देखिए, कर्क के लिए शुक्र तो आपकी राशि के ऊपर से ही गोचर कर रहे हैं। राशि के स्वामी चंद्रमा के मित्र हैं। आपकी राशि के लिए योग कारक ग्रह बनते हैं, क्योंकि चौथे और ग्यारहवें भाव के स्वामी बनते हैं। चौथा भाव सुख भाव, प्रॉपर्टी, ज़मीन का, व्हीकल्स का घर, हमारे परिवार का घर, और ग्यारहवां भाव तो इनकम का घर। अगर दो शुभ ग्रहों के मालिक शुक्र आपकी राशि के ऊपर गोचर करने लगे तो वैसे ही अच्छा परिणाम देंगे। ऊपर से आपके भाग्य भाव के स्वामी बृहस्पति अभी भाग्य में ही बैठे हैं और वहाँ से अपनी पांचवी दृष्टि से शुक्र को देख रहे हैं, तो आपकी राशि और भाग्य के बीच में संबंध कायम हो गया। शुक्र चूंकि आपके इनकम के घर के मालिक बनते हैं और चौथे घर के भी प्रॉपर्टी के, तो जो लोग भी प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ काम करते हैं, जो लोग फाइनेंस के सेक्टर्स में हैं, बैंकिंग सेक्टर में हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि शुक्र और बृहस्पति दोनों ही फाइनेंस के मा, मा, कारक माने जाते हैं और टीचिंग प्रोफेशन के भी। तो जो लोग भी एजुकेशन के सेक्टर से जुड़े हों उन लोगों के लिए भी अच्छा होगा। तो यहाँ शुक्र पर शनि की दृष्टि भी आ रही है। अब शनि आपके सातवें भाव में बैठे हुए हैं, जो व्यापार का भाव है। शुक्र व्यापार को भी प्रमोट करेंगे, यानी जो लोग बिजनेस में हैं उनके लिए भी अच्छा है। एक समस्या आ सकती है कि शुक्र पर शनि की दृष्टि कुछ परिणाम जीवन साथी को लेकर आएगी, क्योंकि शनि आपके आठवें घर के भी मालिक बनते हैं, तो आठवां घर बुरा घर होता है, सेहत की समस्याएं देता है, अचानक का धन नाश भी देता है। तो कोई भी रैश डिसीजन मत लीजिए, चाहे वह आपके जीवन साथी से जुड़ा हुआ हो या व्यापार के साथी के साथ हो। यानी किसी तरह के कोलैबोरेशन में इम्पल्सिव डिसीजन से बचिएगा। यानी चाहे आपका लाइफ पार्टनर हो या बिजनेस पार्टनर हो, दोनों से किसी तरह के मन मुटाव से आपको बचना पड़ेगा। उनका ध्यान रखने की भी ज़रूरत होगी, उनका पॉइंट समझना पड़ेगा, यानी व्यू पॉइंट उनका समझिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। बाकी सब मामलों में तो कर्क राशि के लिए शुक्र का गोचर बेहतरीन हो ही रहा है। आप देखिए, जिस दिन भी कर्क का स्वामी चंद्रमा गोचर में शुभ राशि में होगा, यानी अपनी राशि, अपनी उच्च राशि, मित्र राशि, उन दिनों में आपको शुक्र सबसे अच्छा परिणाम देंगे इस गोचर में। तो गोचर में चंद्रमा की स्थिति का विचार रखिएगा। शुक्र का गोचर आप लोगों के लिए बेहतरीन हो रहा है और शुभता में वृद्धि करने के लिए वीडियो के शुरू में जो मैंने मंत्र बताया है उसे चाहें तो आप कर सकते हैं। सिंह राशि के लिए शुक्र का गोचर शुभ हो रहा है बारहवें भाव से। बारहवें भाव में सभी ग्रह खर्चे बढ़ा देते हैं, परेशानियां बीमारियां देते हैं, इसलिए बारहवें घर से ग्रहों का गोचर बुरा माना जाता है। शुक्र एक्सेप्शन है, क्योंकि शुक्र तो खर्चे के ही स्वामी बनते हैं। शुक्र भोग विलास हैं। जब तक हम पैसे का खर्च नहीं करेंगे तो हम भोग कर कैसे पाएंगे? इसीलिए शुक्र बारहवें भाव में हमें भोग विलास में खर्च करने की प्रेरणा देते हैं और उससे सुख का अनुभव करवाते हैं। तो आप लोगों के लिए चूंकि यहाँ अच्छी राशि में बैठे हुए कर्क राशि में, तो यह जो खर्च होगा वह अच्छी बातों पर होगा, घूमने फिरने पर होगा। कोई एक्स्ट्रा वेगेंजा ज़रूर करेंगे आप, फॉरेन तक घूमने जा सकते हैं, बड़ी-बड़ी चीज़ें आप खरीदेंगे। गाड़ियाँ खरीदने के लिए बहुत अच्छा समय है, क्योंकि यहाँ से बृहस्पति की पांचवी दृष्टि भी जा रही है आपके शुक्र के ऊपर और नवीं दृष्टि आपके चौथे भाव पे आ रही है। तो शुक्र वाहन का कारक होता है, घर का कारक होता है, उस पर बृहस्पति की दृष्टि यह चीज़ खरीदने के लिए आपको प्रेरणा देगी। वहीं बृहस्पति नवीं दृष्टि से आपके चौथे घर को देख रहे हैं, चौथा भाव भी वाहन और घर को दिखाता है। तो बृहस्पति की दृष्टि से शुक्र पर आप में इन दोनों चीज़ों को खरीदने की इच्छा की वृद्धि होगी। शुक्र आपकी कुंडली के दसवें भाव कर्म स्थान के भी स्वामी बनते हैं। तो देखिए, कर्म के स्वामी होकर शुक्र बारहवें विदेश के घर में जा रहे हैं, उस पर आठवें भाव से यानी विदेश के भाव से ही बृहस्पति की दृष्टि आ रही है। तो बहुत सारे लोगों की विदेश यात्रा होगी काम के सिलसिले में। जो लोग नौकरी पेशा हैं वो अगर बाहर नौकरी ढूंढ रहे हैं तो उनके लिए ये बड़ा अच्छा समय रहेगा। या बाहर पोस्टिंग पे जाना चाहते हैं, बहुत सारे लोग जैसे दो साल तीन साल कॉन्ट्रैक्ट पे या आउट स्टेशन पोस्टिंग पे जाना चाहते हैं, अब्रोड पोस्टिंग पे जाना चाहते हैं, उन सब के लिए अच्छा है। जो लोग व्यापार करते हैं, जिनका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है, उनके लिए बहुत अच्छा है। काम में वृद्धि भी होगी, पैसा भी बहुत बनेगा और यात्राएं भी विदेश की बहुत सारी होती हुई दिख रही हैं।
शनि भी अभी आपको छठे भाव से शुक्र को देख रहे हैं, तो शनि भी व्यापार और विदेश के कारक बनते हैं आपकी कुंडली में, तो यहाँ से शनि भी कुछ अच्छे परिणाम आपको ज़रूर देंगे। हालांकि जीवन साथी के लिए कुछ समस्याएं यहाँ शनि क्रिएट करते हुए दिख रहे हैं, लेकिन बाकी सभी मामलों के लिए यहाँ पे शुक्र का गोचर अच्छा हो रहा है। हाँ, खर्चे तो आपके बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, वह चाहे व्यापार पे खर्च हो, चाहे घूमने फिरने पे, चाहे घर मकान ज़मीन चीज़ें खरीदने पे, पैसे तो आपके खर्च होंगे, लेकिन वह खर्च आपको सुख ही देगा और फ्यूचर में उसका अच्छा ही रिटर्न आपको मिलेगा। और शुभता में वृद्धि करनी है आपको और अशुभ परिणामों को कम करना है तो वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय दिए हैं आप उन्हें कर सकते हैं। कन्या राशि के लिए शुक्र का गोचर बेहतरीन हो रहा है। देखिए, शुक्र आप लोगों की कुंडली के लिए योग कारक ग्रह बनते हैं, यानी दूसरे धन भाव और नवें भाग्य के स्वामी बनते हैं और ग्यारहवें भाव से उनका गोचर होगा। ग्यारहवां इनकम का घर है, इच्छा पूर्ति का घर है, तो शुक्र आपकी इच्छा पूर्ति करेंगे। किन किन इच्छाओं की पूर्ति होगी? शुक्र जिन जिन चीज़ों के कारक हैं उन उन चीज़ों की, उन उन इच्छाओं की पूर्ति कर देंगे। शुक्र जीवन साथी है, शुक्र सुख है, समृद्धि है, धन है, शुक्र घर, जमीन, मकान, वाहन और गाड़ी है। इन सब चीज़ों की आपको शुक्र भरपूर वृद्धि करेंगे, क्योंकि यहाँ पर शुक्र पर बृहस्पति की भी पांचवी दृष्टि आ रही है सातवें भाव से। सातवां भाव जीवन साथी का भाव है, सातवां भाव व्यापार का भी है। वहाँ भी बृहस्पति अपनी ही राशि में बैठे हैं, वहाँ से वह अपनी उच्च राशि में बैठे शुक्र को देख रहे हैं, तो आपके धन में बहुत वृद्धि करेंगे। बृहस्पति स्वयं वृद्धि कर रहे थे और अब शुक्र भी वृद्धि करेंगे। शुक्र भाग्य के स्वामी हैं, तो अगर भाग्य के स्वामी आपके आय के घर से गो-, गोचर करें तो भाग्य से आपकी इनकम में कई गुना बढ़ोतरी हो जाएगी। यहीं अगर आप बुध का विचार करें जो आपकी राशि के स्वामी है और इस शुक्र के कर्क राशि के एक नक्षत्र के स्वामी भी बनते हैं, आश्लेषा नक्षत्र के, तो बुध भी आपके, आपकी राशि के ऊपर से ही कन्या राशि से गोचर करेंगे 21 अगस्त से, तब तो और परिणाम बढ़ जाएंगे अच्छे। तो यहाँ 21 अगस्त से 31 अगस्त तक सबसे अच्छे परिणाम कन्या राशि वाले लोगों को मिलेंगे। हाँ, शनि भी चूंकि यहाँ देख रहे हैं शुक्र को, शनि पांचवें लक्ष्मी स्थान के स्वामी हैं, तो लक्ष्मी स्थान से बैठे ग्रह भी देख रहे हैं शुक्र को, लक्ष्मी की वृद्धि करेंगे। शुक्र सातवीं दृष्टि से आपके संतान भाव को देख रहा है, संतान की भी चीज़ों में उन्हें तरक्की देगा संतान को, तो आपको संतान से भी लाभ होगा या संतान के प्रति मन में प्रसन्नता आएगी। हाँ, आपके चूंकि छठे घर के भी मालिक शनि बनते हैं और वह शुक्र को देख रहे हैं, तो किसी न किसी तरह का बड़ा खर्च आपके ऊपर आ रहा है, तो कर्ज भी लेना पड़ सकता है, यानी यूं कहें कि लोन लेकर कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं वह भी होगा। घबराइए नहीं, आपके लिए किसी भी तरह से किसी तरह का कोई नुकसान शुक्र बिल्कुल नहीं होने देंगे। अगर आप लोन अभी लेंगे भी इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप बिल्कुल उसे रीपे कर पाएंगे और भविष्य में उसका बहुत अच्छा रिटर्न भी आप प्राप्त कर पाएंगे, क्योंकि बिजनेस के घर में बृहस्पति स्वयं मजबूती से बैठे हुए हैं। तो हर मामले में अच्छा परिणाम मिल रहा है। सेहत का थोड़ा सा ध्यान आप रखिए, यात्राएं आपकी बढ़ सकती हैं, भाग दौड़ बढ़ेगी और उनसे आपको पैसे की इनकम भी बढ़ जाएगी। इन सब अच्छे परिणामों में वृद्धि करनी है तो वीडियो के शुरू में जो मैंने मंत्र बताया है शुक्र का, उसे ज़रूर कीजिए, आपको कई गुना अधिक परिणाम मिलने लगेंगे। तुला राशि के लिए शुक्र का गोचर सबसे शुभ होने वाला है। देखिए, शुक्र आपकी राशि के स्वामी हैं और दसवें कर्म स्थान से गोचर कर रहे हैं, केंद्र स्थान से, सबसे मजबूत केंद्र भाव से गोचर कर रहे हैं। तो यहाँ महर्षि पराशर कहते हैं कि अगर दसवें भाव में राशि का स्वामी या लग्न का स्वामी गोचर करे या बैठे या कोई भी शुभ ग्रह बैठे तो अमल योग बनता है। अमल मतलब जिसमें मल नहीं हो, मल यानी दोष। तो यहाँ शुक्र हर तरह के दोषों को काटने की क्षमता रखते हैं। महर्षि पराशर भी कहते हैं कि बृहस्पति या शुक्र अगर केंद्र स्थानों में बैठे तो कुंडली के एक लाख दोषों को दूर करते हैं। तो आपकी राशि के स्वामी का इतना शुभ गोचर आपको बहुत अच्छे परिणाम देगा। किस मामले में परिणाम देगा? देखिए, शुक्र जिन जिन चीज़ों का कारक है उन उन चीज़ों में आपको अच्छा परिणाम मिलेगा। शुक्र किन चीज़ों का कारक है? शुक्र जीवन साथी है, शुक्र धन है, व्यापार है, घर है और गाड़ी है। इसके अलावा भी जीवन की हर सुख सुविधा शुक्र से ही देखते हैं। कॉन्टैक्ट्स भी शुक्र से देखते हैं, क्योंकि शुक्र हमारा चुंबकीय आकर्षण है। दसवां भाव और ग्यारहवां भाव हमारे सोशल सर्कल को दिखाता है। जब शुक्र वहां बैठता है तो व्यक्ति के प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि करता है। तो यहाँ दसवें भाव से बैठा हुआ शुक्र आपके प्रभाव क्षेत्र में बड़ी वृद्धि करेगा। काम में बढ़ोतरी दिख रही है आपकी, यानी आप लोगों का व्यापार, नौकरी के क्षेत्र में आपको बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। एक कारण और है, क्योंकि बृहस्पति की भी इस शुक्र पर दृष्टि आ रही है। बृहस्पति भी आपके छठे भाव से गोचर कर रहे हैं। तो बृहस्पति जब शुक्र को देखेंगे जो कर्क में बैठे हैं, तो बृहस्पति अपनी उच्च राशि को देख रहे हैं और शुक्र व्यापार है, और बृहस्पति जब कर्क राशि को देखेंगे तो वहां कर्क राशि को प्रमोट करेंगे। तो दूसरा, छठा और दसवां, ये तीन भाव अर्थ त्रिकोण माने जाते हैं। उनमें दो त्रिकोण जो हैं, छठे और दसवें, यानी पैसे के दो भाव, उनमें दो मजबूत ग्रह भी आपके बैठे हुए हैं, तो आपको पैसे में वृद्धि कराएंगे, निश्चित तौर पर यह होगा। हाँ, यहाँ से शुक्र चूंकि सातवें भाव से आपके चौथे भाव को देख रहे हैं सातवीं दृष्टि से, तो आपको माता की सेहत को लेकर थोड़ी सावधानी रखनी पड़ेगी, क्योंकि शुक्र आपकी कुंडली के लिए आपके अष्टमेश भी बनते हैं, आठवें भाव के स्वामी। हालांकि चूंकि राशि के स्वामी इसलिए अष्टमेश बनने का दोष अधिक तो नहीं लगता है, लेकिन फिर भी कुछ दोष न्यून तो लगता ही है, क्योंकि बृहस्पति की दृष्टि भी है जो रोग भाव में बैठे हुए हैं। तो बृहस्पति की वजह से भी शुक्र रोग कैरी करेंगे। साथ में यह भी देखिए कि शुक्र पत्नी के भी कारक होते हैं, पति के यानी जीवन साथी के। तो यहाँ जीवन साथी के घरों में भी सातवें भाव में राहु बैठे हुए हैं, तो शुक्र का ऐसा गोचर और उसके ऊपर शनि की दृष्टि, तो शनि जिसको देखेंगे उसको समस्या देते हैं। शनि भी अभी शुक्र को देख रहे हैं। शनि आपके चौथे घर में बैठे हैं जो माँ को दिखाता है, तो आप लोगों की ढैया भी चल रही है। तो माता के स्थान में बैठा हुआ शनि और उसके ऊपर शुक्र की दृष्टि जो रोग कारक है और गुरु जो रोग कारक है, उसकी वजह से शुक्र में प्रभाव और पत्नी की सेहत को लेकर भी समस्या, क्योंकि सातवें पत्नी भाव में राहु बैठा हुआ है, इसलिए आपको अपनी माँ और पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर विशेष तौर पर सतर्क रहना चाहिए इस गोचर में। बाकी सब मामलों के लिए आपके लिए बहुत अच्छा है। काम में तो आपके बहुत बड़ा उछाल आने की पूरी संभावना दिख रही है। कोई नया घर, गाड़ी लेना चाहते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ बुध का भी गोचर आपके लिए अच्छा हो जाएगा। तो बुध आपको आपके काम में एक्सपेंशन देगा, क्योंकि बारहवें भाव से गोचर करेगा। बारहवां भाव विदेश का है, व्यय का है। खर्चे तो बढ़ेंगे लेकिन काम आपका बढ़ेगा, दूर दूर तक आपका काम फैलेगा इस समय। तो काम फैलने के लिए बहुत अच्छा समय है, एक्सपेंशन होता हुआ दिख रहा है। तुला राशि वाले लोगों के लिए शुक्र का गोचर कुल मिलाकर काफ़ी पॉजिटिव है और इसको मजबूत करने के लिए जो वीडियो के शुरू में मैंने मंत्र दिया है आप उसे कर सकते हैं। वृश्चिक राशि के लिए शुक्र का गोचर नौवें भाव से हो रहा है। नौवें भाव से, भाग्य भाव से शुक्र का गोचर भाग्य में वृद्धि जरूर करता है, क्योंकि यहाँ पर शुक्र पर बृहस्पति की पांचवी दृष्टि आ रही है। बृहस्पति आपकी कुंडली में पांचवें भाव से भी गोचर कर रहे हैं, पांचवें भाव के स्वामी भी हैं और चूंकि आपकी वृश्चिक राशि है इसलिए आपकी राशि के स्वामी मित्र बनते हैं बृहस्पति। दोनों अच्छे घरों के मालिक हैं, दूसरे और पांचवें दोनों धन भावों के। तो दो धन भावों के मालिक अगर भाग्य में बैठे हुए शुक्र जो धन का कारक है उसको देखेंगे तो धन में वृद्धि होगी। तो आप लोगों के लिए पैसे कमाने के रास्ते बहुत सारे खुल रहे हैं। शनि की भी दृष्टि आ रही है, तो शनि की दृष्टि जब भाग्य पे पड़ती है तो भाग्य को कुछ समस्या तो शनि ज़रूर देते हैं, लेकिन चूंकि वहाँ उनके मित्र हैं इसलिए सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो यह जो कुछ भी हो रहा है वह सुओ मोटो नहीं होगा, यानी ऑटोमेटिकली नहीं होगा, उसके लिए आपको एफर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि भाग्य पर शनि की दृष्टि होगी तो आपको मेहनत तो करवाएगा। वहीं शनि का गोचर आपके तीसरे भाव से हो रहा है, तो शुक्र और शनि का आपस में स्थान संबंध जो दिख रहा है तीसरा और नवा भाव का, यह दोनों भाव यानी यह थर्ड नाइन्थ एक्सिस ट्रैवल को दिखाता है। तो छोटी से लेकर बड़ी यात्राएं दिखती हैं तीसरे और नौवें भाव से। तो आप लोगों के लिए बहुत सारी यात्राएं होती हुई दिख रही हैं। यह यात्राएं आपके काम के सिलसिले में ही अधिकतर होंगी और उनसे आपको अच्छा लाभ भी मिलेगा। तो कुल मिलाकर वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए भी शुक्र का गोचर अच्छा है। हाँ, जीवन साथी को लेकर थोड़ा सतर्क आपको ज़रूर रहना चाहिए। माता की सेहत को लेकर भी कुछ सतर्कता आपको रखनी चाहिए। खर्चे आपके बहुत अधिक बढ़ेंगे। घर में किसी व्यक्ति के ऊपर आपको रोग के लिए खर्च करना पड़ेगा। हॉस्पिटल दवाइयों पर कुछ खर्चा होता हुआ दिख रहा है। अगर ऐसा नहीं होगा तो घूमने फिरने यानी काम के सिलसिले में किसी चीज़ की खरीद पे कोई बड़ा अमाउंट खर्च होता हुआ दिख रहा है। समस्याएं नहीं आए आपको इस गोचर से, इसके लिए video के शुरू में जो मैंने उपाय बताया है उसे आप कर सकते हैं। धनु राशि के लिए शुक्र का गोचर आठवें भाव से हो रहा है। आठवें भाव से शुक्र का गोचर अच्छा नहीं माना जाता है, लेकिन यहाँ कुछ एक्सेप्शंस के साथ शुक्र आपको कुछ अच्छे परिणाम भी दे सकता है। पहले अच्छी बातों का विचार करते हैं। देखिए, आपकी राशि के स्वामी बृहस्पति अभी अपनी ही राशि में है, यानी आपके चौथे भाव से गोचर कर रहे हैं। वहां से बृहस्पति अपनी पांचवी दृष्टि से शुक्र को देख रहे हैं, आठवें भाव में जो गोचर करेगा। तो बृहस्पति की दृष्टि से शुक्र जितना पूरा परिणाम दे सकता था उतने बुरे परिणाम नहीं देगा, बल्कि कुछ अच्छे परिणाम भी दे सकता है, जैसे अचानक धन का लाभ, क्योंकि आठवां भाव अचानक लाभ को भी दिखाता है। और बृहस्पति और शुक्र दो धन के ग्रह आपस में जुड़ रहे हैं, वहीं बृहस्पति आपके इनकम के घर यानी ग्यारहवें घर के मालिक भी हैं। तो ग्यारहवें घर का मालिक जब आठवें घर से गोचर करता है और उस पर शुभ परिणाम होता है तो वसीयत से लाभ कराता है या अचानक लाभ कराता है। अब अचानक लाभ आजकल तो शेयर मार्केट से होता है, तो यहाँ जो लोग फाइनेंशियल सेक्टर्स में काम करते हैं, फाइनेंस सेक्टर्स में, बैंकिंग सेक्टर में हैं, शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, उनके लिए बड़े अच्छे धन योग क्रिएट हो रहे हैं। जो लोग भी कॉन्ट्रैक्ट्स पे काम करते हैं, थर्ड पार्टी से जुड़े हुए, उनके लिए भी अच्छा है। लेकिन क्या समस्याएं नहीं आएंगी? बिल्कुल आएंगी। क्या समस्या होगी? क्योंकि शुक्र आठवें भाव से गोचर करता है तो रोग देता है। रोग आपको यूरिनरी डिजीज़ और स्किन की प्रॉब्लम्स, इन दो समस्याओं से विशेष तौर पर सावधान रहना पड़ेगा। जीवन साथी की सेहत भी आपको चिंता में डालेगी। शनि की भी दृष्टि आ रही है, तो शनि की दृष्टि से भी रोगों में वृद्धि होती है। शनि की दृष्टि के कारण बहुत बार आदमी स्लो बहुत अधिक रिएक्ट करता है, यानी जो काम जब करना चाहिए वह काम टालता है। तो आप जो ज़रूरी काम है, जो ज़रूरी काम है उन्हें आप टालने से बचिएगा, यह अच्छा है। साढ़े साती है आप लोगों के ऊपर अभी, रैश डिसीजन तो बिल्कुल मत लीजिएगा, बट नो डिसीजन भी कोई अच्छी बात नहीं है, यानी सिर्फ आगे पीछे सोचते ही रह जाएं, काम नहीं करें। तो यहाँ ऐसा कुछ हो सकता है। एक्टिविटी अपनी बनाए रखिए। घर पे चुपचाप बैठना कभी भी अच्छा ऑप्शन नहीं होता, चाहे साढ़े साती ही क्यों ना चले, मेहनत तो करते रहनी चाहिए। कुछ जो समस्याएं आ रही हैं उनसे बचने के लिए video के शुरू में जो मैंने मंत्र दिया है उसे आप चाहें तो कर सकते हैं। मकर राशि के लिए शुक्र का गोचर सातवें भाव से होगा। सातवें भाव से शुक्र का गोचर मिले जुले परिणाम देता है। कुछ अच्छे भी होते हैं और कुछ समस्याएं भी आती हैं। सातवां भाव शुक्र के लिए कारक भाव माना जाता है। जो ग्रह जिस भाव का कारक होता है उसी घर से गोचर करने पर कुछ समस्याएं देता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वह सिर्फ बुरे परिणाम देगा, अच्छे परिणाम भी देगा। क्योंकि देखिए, आप लोगों के लिए शुक्र जो है कारक तो है, लेकिन साथ में वह आपकी राशि के स्वामी शनि का मित्र है और आपकी राशि का योग कारक ग्रह बनता है, यानी आपकी कुंडली के पांचवें और दसवें दो शुभ ग्रहों का, शुभ घरों का मालिक बनता है। पांचवा भाव लक्ष्मी भाव और दसवां भाव कर्म भाव, इन दो महत्वपूर्ण घरों का मालिक बनकर केंद्र स्थान यानी सातवें भाव से ही जब गोचर करेगा तो आपको अच्छे परिणाम बहुत सारे मिलेंगे। सातवां भाव जीवन साथी का है, व्यापार का भी है, सातवां भाव हमारे सोशल स्टेटस का भी है। शुक्र कला का ग्रह है, यहाँ पर गुरु की दृष्टि आ रही है, तो गुरु जो होता है वह ज्ञान का कारक होता है। जो लोग भी कला के क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, मीडिया में हैं, जर्नलिज्म में हैं, किसी तरह के फैशन से भी जुड़े हुए हैं, म्यूज़िक के क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, उनके लिए सबसे अच्छा अपॉर्चुनिटी उनको मिलेगी इस दौरान में शुक्र के गोचर से। जीवन साथी के भी उनके अपने व्यवसाय में भी तरक्की होगी। तो सिर्फ अच्छे परिणाम हैं या कुछ समस्याएं हैं? समस्याएं हैं। जो बृहस्पति की दृष्टि अच्छे परिणाम दे रही है, वही बृहस्पति की दृष्टि आपके खर्चे भी बढ़ा रही है। खासतौर पर जो लोग व्यापार में हैं वह देखेंगे कि अचानक उनके व्यापार में खर्चे बढ़ते चले जा रहे हैं। शनि की दृष्टि आ रही है, शनि तो आपकी राशि के स्वामी हैं, अच्छे ही परिणाम देंगे, लेकिन शनि चूंकि अभी आपके लिए साढ़े सात ही चल रही तो आपका कड़ा इम्तहान भी ले रहे हैं। तो दृष्टि जब आपके व्यापार के घर पे आएगी और शुक्र पर आएगी तो आपका कड़ा इम्तहान लेंगे। चरित्र का बहुत अधिक ध्यान रखिएगा, अगर उसमें कुछ दोष हुआ तो शनि बहुत दंडित करेंगे। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। हालांकि शुक्र के इस गोचर से शनि के जो साढ़े साती के कुछ कठिन परिणाम हैं उनमें आपको लाभ तो ज़रूर मिल जाएगा, आराम ज़रूर मिल जाएगा। धन के लिए यह गोचर अच्छा हो रहा है, लेकिन आपको सावधानी यह रखनी पड़ेगी कि बेकार का पैसा खर्च ना हो, ऊल जुलूल चीज़ों में इन्वेस्टमेंट करने से बचिए। जो भी पैसा खर्च कर रहे हैं अकाउंटेड होना चाहिए और रैश डिसीजंस लेने से बचिए। अचानक झटके में आकर किसी तरह का इन्वेस्टमेंट बिना सोचे मत कीजिए, नहीं तो उसके आपको बुरे परिणाम देखने को मिलेंगे। बाकी चीज़ों के लिए शुक्र का गोचर अच्छा है। अगर आपको इस गोचर से और अच्छे परिणाम लेने हैं और अपने बुरे परिणामों में कुछ कमी करनी है तो वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं आप उन्हें चाहें तो कर सकते हैं, आपकी रक्षा ज़रूर होती रहेगी। कुंभ राशि के लिए शुक्र का गोचर छठे भाव से हो रहा है। देखिए, छठे भाव से शुभ ग्रहों का गोचर अच्छा नहीं होता है, विवाद बढ़ाता है, खर्चे बढ़ाता है, लिटिगेशंस में पैसे का व्यय होता है, बीमारियों पे भी पैसे का व्यय होता है। यहाँ राशि के स्वामी आपके शनि भी बारहवें भाव से खर्चे बीमारी के घर से गोचर कर रहे हैं और आपकी राशि के स्वामी जो शनि हैं, शुक्र उसके मित्र तो हैं और दृष्टि से देख तो रहे हैं, लेकिन शुक्र आपके भाग्य के भी स्वामी बनते हैं। अभी भाग्य के स्वामी भी आपके छठे अपोजिशन के घर में चले गए हैं, तो यहाँ कुछ समस्याएं आपको ज़रूर आती हुई दिख रही हैं क्योंकि साढ़े साती भी चल रही है। तो राशि के स्वामी भी एक बुरे भाव में बारहवें भाव में है और भाग्य के स्वामी भी दूसरे बुरे भाव छठे भाव में है।
एक अच्छी बात ज़रूर हो रही है कि आपकी ग्यारहवें भाव के स्वामी बृहस्पति और दूसरे भाव के स्वामी भी हैं बृहस्पति, दो धन भावों के स्वामी, वह शुक्र को देख रहे हैं। तो पैसा आपका खर्च तो ज़रूर हो रहा है, लेकिन पैसा आपको जनरेट भी हो जाएगा, यानी पैसा जितना खर्च होगा उसी मुकाबले आपको इनकम भी ज़रूर होती रहेगी। तो पैसा आपका ड्राई अप नहीं होगा, लेकिन पैसा बहुत सारी चीज़ों में अनायास और बेकार का खर्च ज़रूर होगा। कुछ खर्चे आपके ऐसे होंगे जो आपके बिल्कुल कंट्रोल से बाहर होंगे, जैसे किसी विवाद लिटिगेशन पे आपका खर्च होगा, किसी तरह की बीमारी पे खर्च हो सकता है, कहीं घूमने पे आपका खर्च होगा जो आप बिल्कुल जाना नहीं चाहेंगे। तो आप चाहें तो कहीं घूमने जा सकते हैं, जो पैसा आपका वैसे ही बेकार होने वाला था एटलीस्ट वो पैसा कुछ खुशी तो देकर जाएगा। यही ज्योतिष का प्रैक्टिकल यूज़ है। जब हमें पता है कि इस दशा में हमारा पैसा खर्च होगा तो हम उसे पहले ही खर्च करके उसके बुरे परिणामों से अपने आप को बचा सकते हैं। पैसा तो खर्च होगा लेकिन कुछ हमें सुख संतुष्टि देकर जाएगा। तो इन बातों से आपको सब ध्यान रखना पड़ेगा। भाग्य का स्वामी अभी कमज़ोर है, राशि का स्वामी भी कमज़ोर है, साढ़े साती आपकी चल ही रही है। आप लोगों को बड़ी अधिक सावधानी की आवश्यकता है। उपाय के लिए वीडियो के शुरू में जो मैंने मंत्र बताया है उसे आप ज़रूर करते रहिए। किसी तरह का अचानक झटके से काम मत बदलिएगा, यानी नौकरी या व्यापार में कुछ सडन चेंज मत कीजिएगा। शुक्र छठे भाव नौकरी व्यवसाय के घर से गोचर कर रहा है, आपको बहुत मन में इच्छा देगा कि काम छोड़ दूं, नौकरी छोड़ दूं, बदल दूं, लेकिन मत कीजिएगा, नहीं तो दूसरी नौकरी का मिलना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए जो हैं जैसे हैं करते रहिए और जो मैंने उपाय बताया है उसे भी कर लीजिए। मीन राशि के लिए शुक्र का गोचर पांचवें भाव से हो रहा है। आप देखिए, शुक्र आपकी राशि के स्वामी बृहस्पति के मित्र तो नहीं हैं, लेकिन शुक्र को पांचवा घर बहुत पसंद है। पांचवा घर मंत्र का भाव है, संतान का भाव है। शुक्र मंत्रों के राजा हैं और संतान तो शुक्र की ही then है। तो पांचवें भाव से जब शुक्र गोचर करते हैं तो उन्हें सहज लगता है, यानी होम कमिंग बोल सकते हैं, होम राउंड। तो शुक्र अपने घर का घेरा लगाने आए हैं, यहाँ वह अच्छे ही परिणाम देंगे। इस पर भी बृहस्पति की पांचवी दृष्टि उन पर आ रही है। बृहस्पति अभी स्वयं मीन राशि में है, अपनी उच्च राशि कर्क को देख रहे हैं जहां शुक्र बैठे हैं, तो शुक्र को और बल देंगे। यहाँ पर शुक्र पर शनि की भी दृष्टि आ रही है जो आपके इनकम के घर ग्यारहवें घर के मालिक बनते हैं, तो इनकम में भी बढ़ोतरी देंगे, क्योंकि शुक्र लक्ष्मी और पांचवा भाव भी लक्ष्मी स्थान है। तो पांचवा लक्ष्मी स्थान और ग्यारहवां लक्ष्मी स्थान, पाँच ग्यारह एक्सिस जो है अभी आपका बहुत मजबूत है, पैसे के लिए अच्छा है। साढ़े सात ही आपकी आई ज़रूर थी, अभी उतर गई है, इसलिए वैसे भी रिलीफ की बात है। राशि के स्वामी बृहस्पति स्वयं बहुत मजबूत स्थिति में है।
इसलिए भी अच्छा है। तो क्या कुछ समस्या नहीं आएगी? ज़रूर आएगी, क्योंकि शुक्र आपकी राशि के लिए अकारक ग्रह तो हैं ही। क्या परेशानियां आ सकती हैं? देखिए, जितनी तेज़ी से आपका पैसा आएगा उतनी ही तेज़ी से खर्च भी होगा, क्योंकि शुक्र आपके आठवें खर्च के घर के मालिक हैं और शनि आपके बारहवें खर्च के घर के मालिक हैं। दोनों का आपका दो धन भावों में बैठना धन को खर्च करा रहा है। धन वो दोनों लेकर तो आ रहे हैं और बृहस्पति भी लाने में मदद दे रहे हैं, लेकिन खर्च शुक्र और शनि दोनों मिलकर करा रहे हैं। किन चीज़ों पर खर्च होगा? पांचवा घर संतान और एजुकेशन का है, तो संतान और एजुकेशन के ऊपर आपका खर्च बढ़ जाएगा। जो लोग भी विदेश जाना चाहते हैं या कहीं घूमने जाना चाहते हैं, उन लोगों का घूमने के ऊपर खर्च होगा और बहुत सारा सामान घर का खरीदने में आपका बहुत खर्च होगा। घर, गाड़ी, वाहन, मकान, इन चीज़ों पर आपका खर्च होता दिख रहा है। सुख सुविधा के साधन इकट्ठा करने में आप बहुत सारा पैसा खर्च करेंगे। संतान की सेहत को लेकर कुछ चिंता ज़रूर आपको आ सकती है, उससे आपको सावधान रहना चाहिए। वीडियो के शुरू में जो मैंने उपाय बताए हैं, मंत्र जो बताया है शुक्र का, उसे करते रहेंगे तो परिणामों में आपको शुभता ही अधिक रहेगी, अशुभता में कमी रहेगी। अब आप स्क्रीन पर और भी गोचर के और बाकी वीडियोस देख रहे होंगे, इन वीडियोस को भी आप चाहें तो देख सकते हैं। ईश्वर हम सबका कल्याण करें। हरिओम।